प्रमी आठ कथन व्रित की परिधि के किसी बिंदु पर व्यास द्वारा अंतरित कोण समकोण होता है ज्याद है व्रित पर व्यास द्वारा अंतरित कोण कोण ल,्,M,N है सिद करना है कि कोण L,N,M बराबर 90 यहां पर सबसे पहले हम देखते हैं कि कोण ल-o-m बराबर 180 जो की एक सरल रेखा है सरल रेखा पर बनने वाला कोण 180 जोता है यह एक कमारे पास सरल रेखा पर बना कोण है अब हम यहां पर देखते हैं कि कोण l-o-m कोण l-o-m बराबर दो गुणा कोण l-n-m है यह चीज हमने पिछले प्रमे में किया था जिसमें वरित के किसी चाप द्वारा केंद पर अंतरीत कोण वरित के परिधी के शेज भाग के किसी बिंदु पर अंतरीत कोण का दुगना होता है इस प्रमे का हमने यहां प्रयोग किया है कि वरित के किसी चाप द्वारा केंद पर अंतरीत कोण वरित के परिधी के शेज भाग के किसी बिंदु पर अंतरीत कोण का दुगना होता है इसलिए हम यहां पर कोण L O M के स्थान पर दो गुणा कोण L N M लेंगे बराबर 180 अंच या कोण L N M बराबर 180 अंच बटा दो और 180 अंच बटा दो बराबर 90 अंच तो अता हम कह सकते हैं कि एक वरित की परिधी के किसी बिंदु पर व्यास द्वारा अंतरीत कोण समकोण होता है